Go for agriculture education on YouTube channel. Uh, today we'll talk about beneficial insect silkworm. Uh, पहले आप लेक्चर सीरीज फर्स्ट में हनी बी का डिस्कशन किए थे और आज आ, उसका सेकंड सीरीज है sericulture या silkworms. इसमें जो sericulture है, sericulture में क्या होता है, sericulture उसकी स्पीसीज कितना है, उसका क्लासिफिकेशन कितना है, लाइफ साइकिल्स देखते हैं silkworms की, और उसका ब्रीड देखते हैं, और उनका रियरिंग अप्रोच और उनका हाउसिंग और उनका इक्विपमेंट्स कौन कौन से यूज किए जाते हैं silkworms में या sericulture में, और उनका रियरिंग प्रोसेस और उनका डिजीज एंड एनिमीज मैनेजमेंट। तो चलते हैं। आ, सबसे पहले है sericulture. Sericulture is science deal with commercial production of silk. एक सिल्क इंसेक्ट है, सिल्क वार्म इंसेक्ट होता है आ, जिसके कमर्शियल प्रोडक्शन को ही sericulture कहते हैं। एक एक टर्म और आता है मोरिकल्चर। आ, मोरिकल्चर मोरिकल्चर आ, एक आ, जो एक मलबरी लीव्स होता है या मलबरी प्लांट को किसी भी प्लांट में उगाना वो मोरिकल्चर कहलाता है। तो आ, ये सिल्क वार्म क्या होता है और sericulture क्या होता है, तो चूंकि sericulture जब भी हम एक कमर्शियल प्रोडक्शन जब सिल्क का करते हैं तो उसको sericulture कहते हैं। ये एक मलबरी लीफ में उगाया जाता है और कई सारा लीफ में अलग अलग टाइप्स के स्पीसीज उसके सिल्क वार्म के आती हैं जो अलग अलग प्लांट्स में उसका कल्टीवेशन किया जाता है। तो ये जो एक मलबरी लीव्स होता है, मलबरी मलबरी लीव्स को ये फीड करता है और उसमें एक कोकून स्टेज आती है, कोकून बना करके उसी से ही एक सिल्क यार्न निकाला जाता है। तो इस टोटली प्रोसेस को sericulture बोलते हैं। और ये sericulture आ, ये जो सेक्रेशन होता है, एक सलीवर सलेवरी ग्लैंड्स पाई जाती हैं सिल्क वार्म में, जहाँ से ये सिल्क को सेक्रेट करती हैं। ये आ, जो एलिमेंट्री कैनाल होता है, एलिमेंट्री कैनाल के दोनों तरफ से आ, ये प्रेजेंट होती हैं, जो आ, एक जो फाइन थ्रेड्स के रूप में या फाइन यार्न के रूप में ये सिल्क वार्म का सॉरी सिल्क का सेक्रेट करती हैं।
फिर है इसमें आ, जब एक आ, सिल्क होता है तो सिल्क में आ, क्या चीज़ें डोमिनेंट होती है, क्या उसका कंपोजिशंस होता है उसके बारे में। चूँकि एक सिल्क होता है आ, उसमें एक प्रोटीनस सबस्टेंस होते हैं। इसमें दो दो टाइप्स की आ, प्रोटीन पाई जाती है, जिसमें एक फाइब्रिन्स होती है और एक सेरिसिन्स होती है, जिसमें अस्सी परसेंट के एलमस्ट जो सिल्क फाइबर्स में ये फाइब्रिन प्रोटीन प्रेजेंट होती है और बची हुई बीस परसेंट ये सेरिसिन होती है। और एक कोर सराउंडेड होता है जिसको सेरिसिन बोलते हैं। और ये एक पिगमेंट्स पाया जाता है जिसको जेंथोफिल बोलते हैं। इसमें जो एक डार्क कलर आता है, इम्पार्ट कलर आता है, उसमें डोमिनेंट्स होता है जेंथोफिल। यहाँ पर है major species of silkworm use in sericulture. जैसे कई सारे प्लांट्स में अलग अलग टाइप का सिल्क वार्म उसका जो सिल्क लीफ होता है, लीफ को फीड करता है। तो आ, ये मलबरी सिल्क वार्म है जो एक आ, मलबरी का प्लांट आता है जिसको मोरस एल्बा बोलते हैं। मोरस एल्बा के लीफ को ये फीड करती है और इसका साइंटिफिक नेम है बॉम्बिक्स मोराई। ये सिल्क वाइट और येलो कलर का होता है और बहुत ही अच्छी इसकी मार्केट वैल्यू भी मिलती है। दूसरा है टसर सिल्क। टसर सिल्क एंथेरिया पैफिया बोलते हैं इसको। ये एक एंथेरिया मायुटा में एक प्लांट्स आता है, उसको फीड करता है और इसी को अर्जुन भी बोलते हैं। आ, अर्जुन के प्लांट में जो ये स्पीसीज फीड करती है और उसी से जो सिल्क का सेक्रेशन करती है। तो आ, ये सिल्क आ, थोड़ा सा रफली होता है, ब्राउन कलर का ये सिल्क प्रेजेंट होता है और आ, सबसे अच्छा market value silk mulberry silk का मिलता है। और इसके बाद आ, जितना भी ये सिल्क वार्म प्रेजेंट होता है आ, इनमें सिल्क का प्रोडक्शन थोड़ा सा मार्केट वैल्यू लो होता है। फिर है मूंगा सिल्क, एंथेरिया असामेंसिस बोलते हैं और ये जो आसाम रीजन होता है, आसाम आ, का रीजन में काफ़ी इसका कल्टीवेशन होता है। ये मैचिलस प्लांट होता है और इसका जो आ, कलर होता है गोल्डन कलर का होता है, इसी को आ, मूंगा सिल्क बोलते हैं। इरी सिल्क वार्म, इसी को आ, ये जो आ, कैस्टर है या आ, अंडी आता है, अरंडी भी बोलते हैं उसको, ये आ, इनकी लिप्स को आ, फीड करता है। इसको अटैकस रैसनी साइंटिफिक नेम है सिल्क वार्म का, इरी सिल्क वार्म का। आ, ये कैस्टर्स को या अरंडी के जो लिप्स होता है उसको फीड करती है। इसका जो कलर होता है वाइट या क्रीमी कलर का होता है और ये एक जो ईंट का ईंट होता है, ईंट की तरीके से ये रेड कलर का भी प्रेजेंट होता है।
Classification of mulberry silk. आ, कोई सा भी इंसेक्ट होता है उसका फाइलम आर्थ्रोपोडा है और क्लास उसका इंसेक्टा या हेक्सापोडा ही होता है और उसका सब क्लास टेरिगोटा, अटेरिगोटा, एप्टेरिगोटा दो सब क्लास होते हैं और डिवीजन इसका एंडोप्टेरिगोटा होता है और आर्डर इसका लेपिडोप्टेरा है। आ, और इसका जो फैमिली है बॉम्बिसाइडी है और जीनस बॉम्बिक्स और स्पीसीज इसका मोराई है। लाइफ साइकिल्स, एक सिल्क वर्म की लाइफ साइकिल्स क्या होती है? आ, ये एक फोर डिस्ट्रिक्ट स्टेज में बिलोंग करता है। पहले तो इसका एक स्टेज आता है, किसी भी इंसेक्ट का एक एग स्टेज आता है और इस इंसेक्ट का फिर लार्वल स्टेज आता है, फिर प्यूपल स्टेज आता है और आफ्टर then adult stage बनता है। और ये अपना टोटल लाइफ साइकिल सिक्स से एट वीक के समथिंग अपना आ, पूरा कर लेता है अगर उसको प्रॉपर क्लाइमेट मिलता रहा। इसमें सबसे फर्स्ट स्टेज आती है एग। एक जो फीमेल्स होती है, फीमेल्स दो सौ से तीन सौ के आसपास एग का एग लेइंग करती है और इसके बाद आ, जैसे ही आठ से दस दिन के समथिंग स्टेज हो जाती है तो फिर ये इस एग का हैचिंग कर लेती है और एग के हैचिंग के तुरंत बाद ही लार्वा बनता है। और ये जो लार्वा होता है ये वाइट कलर का होता है, मलबरी लीफ का, मलबरी सिल्क वार्म का ये लार्वा वाइट कलर का होता है और ये लगभग चार के चार चार या पाँच बार के आसपास मोल्टिंग करता है और अपने ग्रोथ को आगे बढ़ाता है। चार से पाँच सेंटीमीटर के समथिंग ये लंबा होता है और इसमें जो लार्वल पीरियड होता है या जो सबसे जो लास्ट लार्वल पीरियड बोल सकते हैं वो पच्चीस से तीस दिन का हो सकता है उसका जो टोटल लार्वल पीरियड है। और ये जो टोटली इंस्टार होते हैं ये एक से लेकर के पाँच इंस्टार होते हैं। जो इंस्टार क्या होता है, एक जो मोल्टिंग होता है, एक मोल्टिंग से दूसरे मोल्टिंग के बीच के टाइम को इंस्टार बोलते हैं। तो ये लग पाँच स्टार करता है और जैसे ही पाँचवें स्टार में पहुंचता है तो पाँचवें स्टार के जस्ट बाद ही ये अपना फीडिंग स्टॉप कर देता है और फिर इसके बाद पीपल स्टेज में पहुंच जाता है। और जैसे ही पीपल स्टेज में पहुंचता है तो इसके बाद क्या करता है, ये एक जो सिल्क होता है उसको अपना जो माउथ पार्ट या माउथ होता है उसको जल्दी जल्दी उसको हिलाता है, बहुत तेज़ हिलाता है और उसी से ही ये जो सिल्क ग्लैंड्स एक्टिव हो जाती हैं और सिल्क का सिक्रेशन होने लगता है। और ये एक सिक्योर प्लेस को सर्च करने लगता है, जैसे ही या तो कोई एकांत स्थान होता है उसको सर्च करने लगता है और फिर इसके बाद प्यूपल स्टेज में चला जाता है। इसका जो आ, आ, टोटल जो प्यूपल स्टेज होता है बारह से लेकर के पंद्रह दिन का होता है। और ये अपना जो प्यूपा होता है ये तीन दिन में ही ये प्यूपा का निर्माण कर देता है। और एक एक प्यूपा में ऐसा माना जाता है कि एक हज़ार से लेकर के बारह सौ मीटर सिल्क का प्रोडक्शन दे देता है एक प्यूपा। और इसके बाद जैसे ही इसका प्यूपल स्टेज कंप्लीट होने लगता है तो वो फिर एक एडल्ट स्टेज को बिलोंग करता है। और जो सिल्क या sericulture का जो मेन एम होता है वो सिल्क का प्रोडक्शन होता है। तो सिल्क का प्रोडक्शन जब एडल्ट स्टेज आता है तो एडल्ट स्टेज में ही सिल्क की हार्वेस्टिंग कर ली जाती है और इसके बाद उसका सिल्क का रीलिंग या स्टेपलिंग वगैरह किया जाता है। उसका जस्ट अगले स्टेप में बताते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं एडल्ट स्टेज। तो जैसे ही एक प्यूपल स्टेज बिलोंग करता है तो प्यूपल ये इंसेक्ट क्या करता है, जब प्यूपा के अंदर होता है तो वहाँ से एक सेक्रेशंस या एक फ्लड सेक्रेट करता है जो एल्कलाइन नेचर का होता है। और जैसे ही वो फ्लड को सेक्रेट करता है तो एक एक ही कोने से करता है या किसी भी एक कोने में करता है तो वहाँ से अंदर से क्या हो जाता है, वो प्यूपा थोड़ा सा मॉइस्चराइजिंग हो जाता है और मॉइस्चराइजिंग के साथ साथ वो सॉफ्ट हो जाता है और उसमें अंदर से कुछ उसमें धक्के मारने लगता है। जो उसका काइटिनस सबस्टेंस होता है माउथ पार्ट्स में, उसमें अंदर से धक्के मारने लगता है और धीरे धीरे उसमें होल हो जाता है और होल हो जाता है तो फिर इसके बाद वो कोकून से बाहर निकलता है। और ये जो एडल्ट स्टेज होती है वो लगभग छः से दस दिन की होती है। इसमें जो कभी कभी क्या करते हैं कि मान लो हमें नेक्स्ट जनरेशन जब भी उसका लेना होता है तो कुछ जो हेल्दी मॉथ होते हैं उनको क्या करते हैं हम इकट्ठा कर लेते हैं, कलेक्शन कर लेते हैं, जिसमें मेल भी होते हैं और फीमेल भी होते हैं और आपस में उनमें कपुलेशंस कराते हैं। और कपुलेशन कराने के बाद जैसे एक, एक हमारा जो रियरिंग हाउस होता है, रियरिंग हाउस में अपना एक एक प्लास्टिक का या किसी तरीके का कोई चादर नीचे डाल देते हैं और इसके बाद उसमें जो एग लेइंग होती है, एग लेइंग करने लगते हैं। फिर इसके बाद अपना नेक्स्ट जनरेशन कंप्लीट करता है। लेकिन एक जब भी उसको एक फार्मर लेवल में अगर बात करें तो इसका जो टोटल लाइफ साइकिल होता है वही समथिंग सात से आठ वीक का टोटल एडल्ट तक होता है। लेकिन एक फार्मर लेवल की बात जब हम करते हैं, जब एक कोकून का हार्वेस्टिंग फार्मर कर लेता है तो वो पाँचवें सप्ताह जैसे होता है, जैसे ही वो अपना आ, कोकून का स्टेज आ, पा जाता है तो कोकून के स्टेज में ही ये आ, इसको हार्वेस्ट कर लेता है फार्मर।
इसका सिल्कवार्म का ब्रीड आ, इसका ब्रीड आ, बहुत ही आ, कई तरीके से होता है। आ, सिल्कवार्म में जैसे एक इसमें यूनिवोल्टाइन पाया जाता है, बाईवोल्टाइन पाया जाता है, मल्टीवोल्टाइन पाया जाता है। आ, जिसमें यूनिवोल्टाइन आ, थोड़ा सा एक आ, इसमें सबसे पहले जान लेते हैं कि ये वोल्टाइन क्या होते हैं। वोल्टाइन जब भी एक एक जनरेशन तैयार करने का एक सिस्टम होता है इंसेक्ट का कि आ, एक आ, जब जब भी हम उसका silkworms में या sericulture के लेवल में एक, एक जो कल्टीवेशन करते हैं, एक साल में एक साल में हम कितनी जनरेशन उगा सकते हैं। क्योंकि एक इंसेक्ट का आ, एक इंसेक्ट का लाइफ साइकिल अगर टोटल देखा जाए तो वही सात से आठ सप्ताह का होता है। और एक साल में मान लो हम अगर किसी भी सिल्कवार्म का रियरिंग कर लेते हैं तो बाकी के एक बाकी का तो पूरा का पूरा टाइम बर्बाद जाता है। तो उसी के हिसाब से क्या करते हैं कि एक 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 इंसेक्ट का लाइफ साइकिल सात से आठ आठ सप्ताह का हो गया, तो ऐसे ही कंटिन्यू, चूँकि पूरी साल हमें फसल लेनी होती है ज़्यादा प्रॉफिट लेने के लिए, तो उसमें हम कंटिन्यू उसमें लेते जाते हैं कि कितना जनरेशन ले लेते हैं, दो बार ले लेते हैं, तीन बार ले लेते हैं, चार बार ले लेते हैं, छः से आठ बार तक भी हो जाता है। तो उसी के अकॉर्डिंग इसमें एक वोल्टाइन सीरीज बनी हुई है, जिसको सबसे पहले आती है यूनिवोल्टाइन। यूनिवोल्टाइन क्या होता है कि इसको इसी को हम मोनोवोल्टाइन भी बोलते हैं। मोनो का मतलब होता है वन। आ, इसका मतलब है कि एक साल में केवल एक ही बार इसका sericulture का या सिल्कवार्म का रियरिंग किया जाता है, तो उसको यूनिवोल्टाइन बोलते हैं। इसके बाद आता है बाईवोल्टाइन। बाईवोल्टाइन में एक साल में इसका टू लाइफ साइकिल्स इंसेक्ट का रियरिंग किया जाता है और आ, इसमें नॉन हाइबरनेटिंग एक की स्टेज हो सकती है। जैसे ही आ, एक आ, इसमें एक का लेइंग करती है तो तुरंत इसके बाद वो हैचिंग कर लेता है और हैचिंग करने के बाद अपना जस्ट नेक्स्ट जनरेशन कंप्लीट करने लगता है। तो आ, इसमें एक जो आ, सबसे अच्छा इसका प्रोडक्शन माना जाता है बाईवोल्टाइंस का, क्योंकि इसमें जो आ, सिल्क होता है वो बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी का होता है और इसमें जो सिल्क का कंटेंट होता है बहुत ही अच्छा होता है और फिलामेंट्स भी इसके काफ़ी लॉन्ग होते हैं, लॉन्ग फिलामेंट होते हैं और बहुत ही अच्छा इसका कल्टीवेशन माना जाता है। क्योंकि एक साल में जब दो बार लिया जाएगा तो उसको इंसेक्ट को प्रॉपर लीफ का फीडिंग वगैरह भी मिलने लगता है, न्यूट्रिएंट्स वगैरह भी बराबर मिलने लगता है और उसकी देखभाल भी अच्छे तरीके से हो जाती है। तो इसलिए इसको बाईवोल्टाइंस का बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन और उसका जो क्वालिटी बहुत ही अच्छा माना जाता है। मार्केट वैल्यू भी इसकी बहुत अच्छी है। और इसमें बाईवोल्टाइंस का जो एग्जाम्पल है कालिम्पोंग है और के ए है, ये वैरायटी भी है, और एन बी सेवन है, N B four D two है और एन बी एट्टीन है।
फिर आता है मल्टीवोल्टाइन। मल्टीवोल्टाइन में क्या है कि एक ही आ, एक साल में किसी भी सिल्क वार्म का जो रियरिंग किया जाता है पाँच से छः उसकी लाइफ साइकिल बिलोंग करते हैं, यानी एक लाइफ साइकिल सात से आठ वीक के आसपास के कंप्लीट कर लेता है। तो इसके बाद तुरंत फिर उसी प्लाट में इसका रियरिंग कर लेते हैं। ऐसे ही कंटिन्यू एक साल में उसका बराबर रियरिंग करते रहते हैं। क्योंकि इसमें भी जो एग का स्टेज होता है वो नॉन हाइबरनेटिंग होता है, तो जैसे ही एग लेइंग करता है तो फिर इसके बाद तुरंत ही इसका एग हैचिंग हो जाता है, और फिर उसके एग हैचिंग होता है तो फिर उसका रियरिंग उसमें एग हैचिंग के बाद उसका जो आ, लार्वा होता है, लार्वा को फिर लेकर के जा कर के उसमें किसी प्लांट में ट्रांसप्लांट कर देते हैं, तो उसका जो लाइफ साइकिल है टोटली बराबर चलता रहता है। और इसमें थोड़ा सा बताया था कि जो अदर जो बाइवोल्टाइन सीरीज है, बाइवोल्टाइन सीरीज बहुत अच्छा इसका प्रोडक्शन माना जाता है। इसके बाइवोल्टाइन के अकॉर्डिंग अगर देखें तो इसका जो कोकून होता है वो हार्ड भी होता है और इसकी जो यील्ड होती है वो थोड़ा पुअर होती है, कम हो जाती है। इसमें जो मैसूर मल्टीवोल्टाइन बहुत ही फेमस रेसेस है और इसका कल्टीवेशन कर्नाटका और तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के रीजन में बहुत ही अच्छा होता है। और मल्टीवोल्टाइन के सीरीज का ही एक निस्तारी रेसेस जो वेस्ट बंगाल के रीजन में बहुत ही ज़्यादा यूज किया जाता है। फिर है इसमें साइट सिलेक्शन की एक जो रियरिंग हाउस होता है या जहाँ पर रियरिंग किया जाता है तो या उसका जो हाउस होता है उसको कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहले है इसमें साइट सिलेक्शन। साइट सिलेक्शन जैसे एक इंसेक्ट का जहाँ पर भी हम रियरिंग करते हैं तो प्रॉपर वेंटिलेशन होना चाहिए, बहुत ही प्रॉपर तरीके से उसका वेंटिलेशन होना चाहिए। और जो लाइट ऐसी होनी चाहिए, लाइट का जो डायरेक्ट इफेक्ट है वो भी आ, अच्छा होना चाहिए। और ये जो आ, किसी भी हाउस को बनाया जाता है तो रोडेंट प्रूफ या उनमें जो क्रेवेक्स या जो आ, उसमें जो विंडोज वगैरह होते हैं कोने कतरे में, तो उनको थोड़ा सा अच्छे से क्लियर रहना चाहिए। इसमें चूँकि जब भी जिस जगह पर हम रियरिंग हाउस बनाते हैं वहाँ पर देखते हैं कि जो एनिमल्स वगैरह इंटर कर जाते हैं तो उनसे आ, इनको हमेशा एनिमल वगैरह को हमेशा दूर रखना चाहिए आ, जितना भी एनिमल्स आ, आता है। और कभी-कभी हम क्या करते हैं कि एक केमिकल्स वगैरह जब हम स्प्रे करने के लिए लगाते हैं तो स्प्रे करने के टाइम पर इंसेक्ट का किसी भी तरीके का कंट्रोल करने के लिए या जो इनमें पैरासाइट वगैरह आ जाते हैं या इनके प्रीडेटर वगैरह इनको कंट्रोल करने के लिए हम एग को ये जो केमिकल्स होते हैं, केमिकल्स का क्या करते हैं, हम कलेक्शन करते हैं। तो इस तरह में अगर एनिमल वगैरह अंदर आ जाते हैं तो उनके लिए भी ये नुकसानदायक हो जाता है, इसीलिए इनको हमेशा बाहर रखना चाहिए। जो एक ट्रांसपोर्टेशन है या जो उसका जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, ट्रांसपोर्टेशन काफ़ी मिनिमाइज जगह पर होना चाहिए या उसका जो डिस्टेंस है काफ़ी कम होना चाहिए। आ, जैसे क्या होता है कि एक मान लो हमने लीफ को काटा है और लीफ को काटने के बाद मान लो हमें काफ़ी दूर है, अगर उसका हाउस बना हुआ है, रियरिंग हाउस काफ़ी दूर बना हुआ है, तो जब तक हम लीफ को ले जाते हैं तब तक क्या हो जाता है, उसका बिल्टिंग स्टेज में चला जाता है। तो बिल्टिंग स्टेज में चला जाता है तो फिर इसमें जो इंसेक्ट होता है उसकी थोड़ा सा इसकी हैबिटेट्स कम हो जाती है, उसकी फीडिंग हैबिटेट्स कम हो जाता है। तो इसलिए ये जो ट्रांसपोर्टेशन है या जहाँ पर रियरिंग हाउस वगैरह बनाते हैं तो वो वही जहाँ पर रियरिंग करते हैं या जहाँ पर हम लोग प्लाट होता है वहीं के आसपास ही होना चाहिए। और इसका जो विंडोज का जो या डोर का या विंडोज का जो डायरेक्शन होता है एक रियरिंग हाउस का, जहाँ पर हम लोग कपलिंग वगैरह कराते हैं, जहाँ एक का लेंग वगैरह करवाते हैं, ऐसे हाउस को क्या है कि नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में होना चाहिए। इससे क्या होता है, जो डायरेक्ट सनलाइट आती है उससे ये फ्री बना देता है, उससे ये कवर्ड किए रहता है। और जैसे जो टेम्परेचर वगैरह होता है, टेम्परेचर वगैरह भी मेंटेन रहता है, जिससे जो पत्तियां हैं वो जल्दी सूखती नहीं है। तो जो जैसे ही एग का हैचिंग हो जाता है तो वो कंटिन्यू अपना उसी लीव्स को बार बार फीड करता रहता है। फिर है silkworm rearing. Silkworm rearing का एक छोटा सा प्रोसेस इसमें दिया हुआ है, आ, जिसमें एक सिल्क जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है वो तीन सौ से पाँच सौ के आसपास भी अंडे दे सकती है। और जैसे ही एक जो एक लेंग पेपर होता है, एक जो एक रेयरिंग हाउस होता है, हाउस के नीचे क्या करते हैं, हम एक पेपर बिछाते हैं और उस पेपर पेपर को क्या करते हैं कि डिसइनफेक्ट कर देते हैं, जिसमें से टू परसेंट फॉर्मेलिन केमिकल आता है जिसको हम डाल देते हैं, जिस आ, जो जैसे फंगस वगैरह होता है इससे कंट्रोल करने के लिए आ, इसका फॉर्मेलिन्स का यूज कर लेते हैं और उस पेपर को भी डिसइनफेक्ट कर देते हैं। और जैसे ही लीफ को क्या करते हैं, एक, एक ट्रे में रख देते हैं और उसको काट करके एक ट्रे में रख देते हैं। और फिर जैसे ही इसका हैचिंग होता है, इंसेक्ट का एग का हैचिंग हो जाता है, तो हैचिंग करने के बाद आ, वो क्या करता है कि जो मलबरी लीफ होता है, मलबरी लीफ को आ, खाने लगता है खाने लगता है और इसके बाद ही वो अपना धीरे धीरे चार से पाँच स्टेज को स्टार कर करके चार से पाँच स्टेज पाँच स्टार करता है और जा करके फाइनली जो कैटरपिलर का लास्ट स्टेज पर पहुंच जाता है। फिर इसके बाद क्या करता है, पीपे पीपेशन स्टेज आता है और पीपे पीपेशन स्टेज में क्या करता है, एक जो, आ, जो सिल्क होता है वो अपने बॉडी के सराउंडिंग वो पिपेट कर लेता है, अपने चारों तरफ से लपेट लेता है। और इसके बाद क्या होता है कि जो लार्वी होता है वो क्या करता है कि उसके बाद वो वो अपने स्टेज पर पहुंच जाता है, प्यूपल के जो स्टेज पर होता है पहुंच जाता है। फिर इसके बाद सिल्क रीलिंग स्टेज आता है और सिल्क रीलिंग स्टेज में क्या होता है कि जैसे एक फाइनल स्टेज होती है एक प्यूपा की, तो प्यूपा को हार्वेस्टिंग कर लिया जाता है और हार्वेस्टिंग करने के बाद उसको एक स्टीम वाटर में आ, उसको डाला जाता है और डालने के बाद उसको बॉयल किया जाता है और बॉयल करने के ही प्रोसेस को स्टेपलिंग करते स्टेपलिंग बोलते हैं। स्टेपलिंग का मतलब होता है कि एक जब एक प्यूपा होता है तो प्यूपा के अंदर इंसेक्ट अंदर से भरा होता है और इंसेक्ट का ये समझ लीजिए कि इनएक्टिव स्टेज होता है, मतलब वो मरा हुआ नहीं होता है लेकिन इनएक्टिव स्टेज होता है उस इंसेक्ट का। तो वो क्या करता है कि उस इंसेक्ट को आ, अंदर उस जो इंसेक्ट होता है उसको मार देता है। आ, तो बॉइलिंग इसीलिए उसका किया जाता है। जैसे ही एक जो रीलिंग का प्रोसेस है एक उससे एक फिलामेंट्स टाइप का एक रिमूव होता है, क्योंकि एक कोकून होता है उससे ऐसे एक थ्रेड लाइक्स या फिलामेंट्स लाइक ऐसे ऐसे आ, उसमें फिलामेंट्स रिमूव किए जाते हैं, तो उस समय उसको डेड कोकून बोलते हैं। और जैसे ही हम लोग बॉइलिंग करते हैं तो बॉइलिंग करने के जैसे ही पंद्रह मिनट होता है तो पंद्रह मिनट के बाद ही वो क्या करता है, जो उसका आपस में चूंकि एक एक कोकून होता है और एक ही कोकून में क्या है कि इसमें कई सारा आ, इसमें जो फिलामेंट्स होते हैं, कई सारा फिलामेंट्स होते हैं, तो वो आपस में क्या है एक आ, जो एक एधेसिव टाइप्स का जो आ, जो सेक्रेशंस होता है उसकी उसकी वजह से आपस में फिलामेंट सभी एक दूसरे से जुड़े होते हैं। तो जैसे ही हम लोग बॉइलिंग करते हैं तो बॉइलिंग के बाद क्या होता है कि इसमें आ, ये जो सिल्क का जो थ्रेड्स होता है वो रिड्यूस होने लगता है, अलग अलग होने लगता है और या रिड्यूस या सेपरेट होने लगता है। तो उसमें आ, ये लगभग जैसे ही पंद्रह मिनट हो जाते हैं बॉइलिंग तो वो अपना अलग अलग फिलामेंट्स बनने लगते हैं। और इसको क्या करते हैं हम आ, आ, उसको अलग करते हैं। आ, जैसे एक ये पुल्ली होता है, ये इसको पुली बोलते हैं, ये पुली होता है। पुली किससे के जरिए से हम इस जो फिलामेंट्स होते हैं इनको आपस में एक एक धागा बनाते हैं, एक थ्रेड बना लेते हैं। और फिर उसको जैसे कोई कमियां रह जाती हैं तो कमियों के लिए क्या होता है कि कभी कभी जो कोकून्स होते हैं उसमें फाइन थ्रेड नहीं आ पाते हैं तो उनको हम रीबॉइलिंग कर लेते हैं। और रीबॉइलिंग इसलिए करते हैं क्योंकि उसमें कुछ जो जो काफ़ी डार्क कलर होता है या जो उसका जो अच्छी कलर को इन्हांस कर देता है और जो उसका रफ मटेरियल्स होता है उससे भी इन्हांस हो जाता है, इसलिए हम उसको रिबॉइलिंग करते हैं। और जैसे ही रिबॉइलिंग करते रिबॉइलिंग के बाद आ, इसमें जो फिलामेंट्स होते हैं इनको लगभग एक एक कोकून से लगभग नौ सौ मीटर के आसपास का फिलामेंट्स निकाला जा सकता है।
डिजीज मैनेजमेंट, इसमें आ, कई सारा डिजीज लगता है इंसेक्ट में, जिसको पेब्रिन्स पहला डिजीज बहुत ही घातक डिजीज होता है। इसको नोसेमा बॉम्बिसिस बोलते हैं। ये किसी भी स्टेज में, इंसेक्ट की किसी भी स्टेज में लग सकता है और जैसे ही ये आ, लगता है तो उसमें जो इंसेक्ट होता है, इंसेक्ट में क्या होती है, स्वेलन होने लगती है, एब्डामन के पोर्शन पर स्वेलन होने लगती है और ये इसमें ब्लैक ब्लैक कलर के स्पॉट टाइप्स के अब बन जाते हैं। इसको कंट्रोल करने के लिए टू परसेंट जब फॉर्मेलिन्स मिलाते हैं, जैसे ही आ, उसका डिस्ट्रक्शंस कर देते हैं। इन्फेक्टर जो इन्फेक्टस होती हैं, इन्फेक्टस सिल्क्स होती हैं, उनमें टू परसेंट फॉर्मेलिन्स का स्प्रे कर देते हैं एक स्टेज में। क्योंकि एक स्टेज में बताया था कि टू परसेंट जो फॉर्मेलिन्स होता है उसमें कई सारा डिजीज होता है जिसके प्रति रेसिस्टेंसी पावर लाता है। फिर है फ्लैचरी। फ्लैचरी ये बैक्टीरियल डिजीज है जिसको बैसिलस बॉम्बिसेप्टिकस बोलते हैं। ये जब लार्वल स्टेज आता है इंसेक्ट का, कैटरपिलर स्टेज आता है आ, तो उसी समय ये सबसे ज़्यादा अटैक करती है और इसकी वजह से आ, जो बॉडी होती है आ, वो ढीली पड़ जाती है, उसका जो स्किन्स होता है वो ढीला पड़ जाता है और उसमें एक एक अजीब टाइप्स की उसमें जो आ, इस बदबू है वो निकलने लगती है। और जो इसका जो एक्सक्रीटिस मटेरियल होता है ना, जैसे लिक्विड से और ठोस से थोड़ा बीच के टाइप्स का हो जाता है, यानी जो जब भी वो एक्सक्रेटरी मटेरियल्स होता है उसमें, या सेमी सॉलिड भी बोल सकते हैं उसको। तो चूँकि इसके कंट्रोल के लिए एक प्रॉपर इंक्यूबेशन पीरियड चाहिए होता है और जब जब भी हम इसका रियरिंग करते हैं तो रियरिंग के समय जो टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, जो चीज़ रिक्वायरमेंट होता है उसके लिए प्रॉपर ये सारा चीज़ होना चाहिए। इसमें है ग्रेसरी डिजीज, इस ये एन पी वी भी बोलते हैं, न्यूक्लियर पालोहाइड्रोसिस वायरस बोलते हैं। ये भी लार्वल स्टेज में ही बिलोंग करता है और इस समय जो सेगमेंट्स होते हैं वो स्वेलिंग करने लगते हैं और स्वेलिंग करने लगते हैं। इसके बाद जो स्किन्स होती है वो टूटने लगती है और टूटने लगती है और जो थोड़ा सा जो बॉडी का जो फ्लड्स होता है वो क्या होता है, थोड़ा मोटा होने लगता है और फिर इसके बाद वो मरने लगता है। तो इस तरीके से ये डिजीज़ अटैक करता है। अगर इसका मैनेजमेंट करना है तो जो चूँकि जब भी हम इसका रिप्लेसमेंट करते हैं लार्वी का तो क्या हो जाता है, थोड़ा बहुत इसमें डैमेज हो जाता है, तो इस इंजरी को केवल अवॉइडेंस ही इसका मात्र मैनेजमेंट है। मस्कार्डाइन बहुत ही इफेक्टिव डिजीज़ है। मस्कार्डाइन जो फंगस से बनती है और ये बायोपेस्टिसाइड भी इस फंगस का बनता है और इसमें ये जो इसको व्हाइट मस्करडाइन भी बोलते हैं, बायोरिया बैसियाना, ये इसका ससेप्टेबल जो स्टेज है लार्वा, प्यूपा और एडल्ट किसी भी स्टेज में ये लग सकता है। और इसके जो सिम्टम्स क्या हैं कि इसके जो हाइफी होते हैं, फंगस में हाइफी होते हैं जो अटैक करते हैं, तो अटैक करते हैं इसमें जो फंगस के हाइफी होते हैं वो क्या करते हैं, बॉडी के इंटरनल पार्ट पर अपना आ, ये हाइफी इंटर कर जाते हैं और इसके बाद आ, जो बॉडी है वो हार्ड होने लगती है, थोड़ा सा काफ़ी कड़ी टाइप की हो जाती है और डायरिया जैसे सिम्टम्स ये देने लगता है। तो इसके टाइम पर भी जब इसको कंट्रोल करना है तो जब भी हम रियरिंग करते हैं तो रियरिंग हाउस में क्या है कि उसका जो वही टू परसेंट जो फॉर्मेलिन्स आता है उसके ज़रिए इसको स्टरलाइज कर देते हैं। Enemies of silkworm, enemies, इसमें नेचुरल एनिमीज कई तरीके से जो इंसेक्ट को काफ़ी इफेक्ट करते हैं। तो इनमें से एक यूजी फ्लाई है, इसको एक्जोरिस्टा सॉर्बिलांस बोलते हैं, जो डिप्टेरा आर्डर से बिलोंग करती है। और ये ये जो यूजी फ्लाई है ये इसका आ, जब भी एक मैगट स्टेज क्या करती है, अपने जो कैटरपिलर है, जब कैटरपिलर इंसेक्ट का ये सिल्क वार्म का जब कैटरपिलर स्टेज रहता है तो उसी समय ये जा कर के वहीं पर ये एग देती है और एग देने के बाद वहीं पर ये हैचिंग करती है। हैचिंग करने के बाद जब इसका मैगट स्टेज आता है तो मैगट स्टेज ये डायरेक्ट निकलने के बाद कैटरपिलर को ईट करने लगता है। तो जब भी जो मैनेजमेंट करना होता है तो मैनेजमेंट के लिए इसका प्रॉपर जो रूम है उसको फ्लाई प्रूफ बनाना है। और एक चाइना क्ले डस्ट आती है, चाइना क्ले डस्ट को वो तीन ग्राम इसमें लगभग जब पर हंड्रेड के आसपास वो सिल्क होते हैं उनमें इसका स्प्रे कर देते हैं। या तो फिर डेमिलिन आता है, डेमिलिन को एक जो स्क्वायर जीरो दशमलव एक स्क्वायर मीटर में एक ग्राम के आसपास डेमिलिन का स्प्रे करते हैं। फिर है इसके बाद बीटल, इसको डर्मेस्टिस कोडवेर्नियस बोलते हैं, कोलियोप्टेरा आर्डर से बिलोंग करती है। और ये इसका जो अफेक्शन है ये जब कोकून का पीरियड होता है, कोकून के पीरियड में ही ये कोकून को फीड करती है। और ये जो प्यूपा होते हैं और जब एग होता है सिल्क वार्म का, उनको भी ये थोड़ा थोड़ा ये फीड करती है। इसको जब कंट्रोल करना है तो आ, ये जो क्रैक्स और क्रेविसेस होते हैं, एक आ, जो रियरिंग हाउस होता है और या जो आ, ये विंडोज वगैरह होती हैं, वहाँ पर छोटे छोटे क्रैक्स और क्रेविसेस होते हैं या दीवारों के किनारे किनारे ये अंदर ये घुसी हुई होती हैं, तो अच्छे तरीके से उनको क्या करते हैं हम लोग क्लोज कर देते हैं और जो रियरिंग रूम होता है अच्छे तरीके से उसको क्लीन कर लेते हैं और फिर उसमें जो फ्यूमिगेशन कर लेते हैं उसको स्टरलाइजेशन के लिए आ, या उसको अच्छे तरीके से क्लीन करने के लिए उसमें मेथाइल ब्रोमाइड्स का स्प्रे कर देते हैं, तो जो भी इंसेक्ट उसमें छिपे हुए होते हैं तो इसमें डेड हो जाते हैं। फिर है आंट जो हाइमेनोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती है और इसमें आ, ये जब रियरिंग का टाइम होता है, जब भी रियरिंग करते हैं, जब इसका कैटरपिलर स्टेज आता है तो ये क्या करती है, ये पेड़ों में चढ़ करके उसको डायरेक्टली ईट करने लगती है। तो आ, इसमें जब कंट्रोल करना है इसको तो आ, इसका जब लेग्स होते हैं ट्रे के, आ, एक जब ट्रे का एक लेग्स होता है तो उसको क्या करते हैं हम केरोसिन या वाटर का एक लिक्विड बनाते हैं और उसी जो लेग्स होते हैं, चूँकि एक ट्रे ऐसे होता है, ट्रे ट्रे में चारों तरफ से नीचे जहाँ से वो पोर्शन पे रखा होता है उसमें लेग्स बने होते हैं और उस लेग्स को क्या करते हैं हम इसी वाटर या केरोसिन का एक जो लिक्विड बना होता है उसी में इसको रख देते हैं, तो जो भी चींटियाँ आती हैं इसी में रह जाती हैं और आगे मूव नहीं कर पाती हैं। फिर है लिजार्ड्स हैं, बर्ड है, रैट है, स्क्वायरल है, ये भी काफ़ी उसको नुकसान पहुंचाते हैं। बर्ड्स भी जैसे डायरेक्ट फ्लाइंग वगैरह करने लगती है तो हम लोग नेट वगैरह लगा लेते हैं और बाकी रियरिंग हाउस में रैट वगैरह भी बहुत ज़्यादा ये डैमेज करते हैं, ये डायरेक्ट ही सिल्क वालों को सीधा सीधा खा जाते हैं। तो एक रियरिंग जो रियरिंग रूम होता है उसको अच्छे तरीके से क्लीन कर लेते हैं और बाकी जो ट्रैप वगैरह है जैसे रेड ट्रैप वगैरह हैं उनको लगा लेते हैं, स्क्वायरल ट्रैप भी आते हैं, इनको लगा लेते हैं, जिससे उनका कंट्रोल आसानी से हम कर सकते हैं। Thanks for watching this video.